हेलो एवरीवन, तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कैसे हम एक रनर फाइल बनाते हैं। तो I will be clicking on test java package, वहाँ पे मैं न्यू पे जाऊँगा, तो I will be creating a new package again. मैं इसका नाम रखता हूँ रनर। तो इसके अंदर एक मैं क्लास बनाऊँगा, इसका नाम मैं रखूँगा run cube. I will click on finish. तो ये आपकी क्लास रेडी हो गई है। तो क्यूब का मतलब है cucumber. जैसे हम टेस्ट एनजी इस्तेमाल कर रहे हैं तो हम एक इसको एक क्लास है हमारी जिसको हम एक्सटेंड करेंगे, इनहेरिट करेंगे, जिसका नाम है I will be writing extends abstract cucumber tests. इसके कॉरेस्पॉन्डिंग हम पैकेज इंपोर्ट कर लेंगे। आपको इस पर्टिकुलर क्लास को एक्सटेंड करना ही पड़ेगा, otherwise you will not be able to use it as a runner file. तो ये ज़रूरी है। जैसे मैंने आपको बताया कि स्पेसिफिक क्लास हम टेस्ट एनजी के बारे में ही इस्तेमाल करेंगे। तो जे यूनिट के लिए आपको ये क्लास एक्सटेंड नहीं करनी पड़ेगी। जे यूनिट के लिए आप एक cucumber ऑप्शंस करके एनोटेशन है उसको लिखेंगे, और टेस्ट एनजी के लिए भी सेम लिखेंगे। तो हम इसमें कुछ एट्रीब्यूट्स ऐड करेंगे कि जैसे हमें बताना है पड़ेगा कि हमारी फीचर्स फाइल कहाँ पर है। तो I will be writing like features equal to, और जो हमारी लोकेशन है फीचर फाइल की वो हम लिख लेंगे। डबल कोट्स में लिखेंगे S R C test resources features. ठीक है, तो हम इस तरह से इसको लिख लेंगे। अगर मान लो हमारे पास एक से ज़्यादा फीचर्स हैं जो कि पॉसिबल है और हमें उस स्पेसिफिक फीचर के बारे में बात करनी है, तो हम स्पेसिफिक हो जाएंगे। यहाँ पे मेंशन करते टाइम हम लिख देंगे जैसे लॉगिन डॉट फीचर। ठीक है, तो इस तरह से आप मेंशन कर सकते हैं फीचर फाइल कहाँ है एग्जैक्टली। तो right now we have single feature, तो आप इस तरह से नॉर्मल भी रख सकते हैं इसको without specifically defining this login dot feature. इसमें एक और एनोटेशन हमारा आएगा जिसका नाम है ग्लू। glue code जो हम बात कर रहे हैं या फिर स्टेप डेफिनेशन की जो बात कर रहे हैं वो मेंशन कर देंगे हम। तो यहाँ पे हम वो लिख देंगे कि जहाँ पे हमारी स्टेप definitions हैं उसका पैकेज का नाम क्या है, तो उसका नाम है step definitions. तो इस तरह से आप मेंशन कर दोगे और तो आपको पूरा पाथ लिखने की ज़रूरत नहीं है glue code के केस में या स्टेप डेफिनेशन के केस में। You just need to write the package in which your step definition are contained. तो इस तरह से आप अपनी एक रनर फाइल बना लेंगे। इसको मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ, इसके कॉरस्पॉन्डिंग जो हमारा पैकेज है उसको इंपोर्ट कर लिया मैंने। तो मैं इसको सेव कर लेता हूँ। तो अब मैं रनर फाइल बना चुका हूँ। मैं रनर फाइल से इसको रन करूँगा। So I will be right clicking on runner file और रन एज पे जाऊँगा, क्लिक कर दूंगा टेस्ट एन जी टेस्ट को। तो आप देख सकते हैं कि कैसे टेस्ट एन जी से रन करने से हमारा इस तरह का रिजल्ट आ जाता है। और you can see कि हमारा login to cucumber I website login feature successfully pass हो गया। This is in green colour. तो आपने जो भी चीज़ें लिखी थी अगर आप कंसोल में देखें तो वही सब चीज़ें जो हमने लिखी थी वो सब प्रिंट हो गई हैं यहाँ पर। और आप यहाँ देख सकते हैं कि एक टेस्ट केस रन हुआ था और एक पास हो गया हमारा। ठीक है, तो बाकी मैंने आपको रिजल्ट्स दिखा दिए थे, वो इस तरह से रिजल्ट्स हमारे दिख सकते हैं। अब मैं इस प्रोजेक्ट पे अगर राइट क्लिक करूँगा और रिफ्रेश पे क्लिक करूँगा तो you will find one folder called test output. तो इसको आप एक्सपेंड करोगे, you will find multiple reports in it. तो आप इनमें से कोई चुन सकते हो, जैसे ईमेलेबल रिपोर्ट मैं चुनता हूँ। आप यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ पे जा सकते हैं इसकी, ये आपको यहाँ पर आप उसके पाथ पे आ जाएंगे, यहाँ पे आप इसको डबल क्लिक करो, you will find some kind of report corresponding to what you have run. ठीक है, तो आपका रन केक नाम से जो java फाइल वो मेंशन है और सारी डिटेल्स मेंशन है कि क्या पैरामीटर था, क्या चीज़ें थी। तो ये बहुत बेसिक रिपोर्ट है। अगर हम cucumber की बात करें तो cucumber की रिपोर्ट नहीं है ये कि जिसमें हमारे फीचर फाइल भी मेंशन हो और सब चीज़ें मेंशन हो कि फीचर पास हुआ है कि नहीं। So we will not be using this basic report, we will be using some Cucumber HTML report and other extended reports like extend report. So in the next video we will be discussing about the reporting part. Thank you.